डियर स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल dj Sir पर। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इतिहास के अति लघु उत्तरीय प्रश्नों की श्रृंखला के बारे में। तो चलिए आइए देखते हैं, जो प्रश्न है बहुत ही महत्वपूर्ण है और आपके एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं। आपके board एग्जामिनेशन में, प्री board एग्जामिनेशन में ये प्रश्न आए हुए हैं और इनके आने की संभावनाएँ भी पूरी पूरी बनी हुई है। बढ़ते हैं पहले प्रश्न की ओर। आज का हम लोग का पहला प्रश्न है, अकबर द्वारा निर्मित इमारतों के नाम बताइए। प्रश्न को एक बार फिर सुन लीजिए, अकबर द्वारा निर्मित इमारतों के नाम बताइए। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आपका। इसका जो आंसर हो जाएगा, अकबर द्वारा निर्मित इमारतों के नाम निम्न हैं। जहांगीरी महल हो गया, फतेहपुर सिकरी महल हो गया, जोधाबाई महल हो गया, जामा मस्जिद हो गया, पंच महल हो गया, मरियम की कोठी हो गई। तो ये प्रमुख जो हैं इमारतें वो अकबर द्वारा निर्मित की गई हैं, या जो ये वास्तुकला है ये किसके द्वारा निर्मित किया गया है, ये अकबर के समकालीन बनाई गई हैं। तो ये इनके द्वारा बनाई गई कुछ महत्वपूर्ण इमारतों के नाम हैं। अति लघु में आपसे दो या तीन पूछेगा, आप इजीली यहाँ से एक या दो लिख दीजिएगा। आइए बढ़ते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला में हम लोग और आगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लें। ग्रुप व्हाट्सएप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचासी सात। इस नंबर से जुड़ें और अपनी तैयारी को और बेहतर करें। आगे बढ़ते हैं हम लोग। दूसरा इंपॉर्टेंट प्रश्न जो हम लोग का है वो भी मुगल साम्राज्य से ही है। दूसरा प्रश्न है, मुगल चित्रकला की विशेषताएं बताइए। तो चलिए आइए देखते हैं प्रमुख इसकी विशेषताएं क्या-क्या थीं। तो मुगल चित्रकला की विशेषताएं जो हैं वो निम्न हैं। इनमें हम लोग का जो पहला पॉइंट हो जाएगा, मुगल शैली के चित्रों के विषय दरबारी शानो शौकत, बादशाह की रुचियां आदि रहे हैं। तो मुगल काल की जो शैलियाँ रही हैं, चित्रकला की शैलियाँ जो रही हैं, उनमें देखिए शानो शौकत के बारे में बहुत बड़े पैमाने पर दिखाया गया है। और बादशाह की ये जो बादशाह है अकबर किन चीज़ों में रुचि लेते थे, जहांगीर किन चीज़ों में रुचि लेते थे, औरंगजेब किन चीज़ों में रुचि लेते थे, तो ये इन सभी की रुचियों के बारे में भी व्याख्या किया गया है। और शाहजहाँ किसमें लेते थे, तो ये मुख्य रूप से बातें थी। दूसरी जो बात है, इस काल के अधिकतर चित्र जो हैं वो कागज़ पर बनाए गए हैं। इसके अलावा कपड़े पर भी प्रयोग किया गया है, भित्ति का भी प्रयोग किया गया और साथ ही साथ कहीं कहीं पर हाथी दांत पर भी चित्र बनाए गए दिखे दिखाए गए हैं। जैसे मुगल साम्राज्य में देखिए कागज़ों पर भी मिला है आपको, कपड़ों पर भी मिला है, कढ़ाई बुनाई के द्वारा वहाँ पर हाथी दांत पर भी नक्काशी देखने को मिला है। तो ऐसे जो है वो मुगल कालीन चित्रकला को जो एक अलग पहचान देते हैं। आइए कुछ और देख लेते हैं इसकी विशेषताओं को। तीसरी इसमें जो दो महत्वपूर्ण आपकी हेडिंग हो जाएगी, चित्रकारों ने संध्या और रात्रि के चित्रांकन में भी रुचि ली है। ऐसे चित्रों में चांदी और स्वर्ण रंग भरे गए हैं। तो देखिए यहाँ पर संध्या और रात्रि के जो कुछ मनोहारी दृश्य थे उन लोगों की भी चित्रकारों ने अच्छे से चित्रांकन किया हुआ है। और साथ ही साथ इनका जो कलर किया गया, रंग रंगा गया इनको चांदी और स्वर्ण रंगों से इन्हें रंगा भी गया है। तो कुछ ये महत्वपूर्ण मुगल चित्रकला की विशेषताएं हैं। यदि अति लघु में आपसे पूछता है तो आप इतना आसानी से लिख सकते हैं।
मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रृंखला में बढ़ते हैं हम लोग तीसरे प्रश्न की ओर। तीसरा हम लोग का प्रश्न है, मगध महाजनपद के शक्तिशाली होने के कारण बताइए। तो मगध जो साम्राज्य था उसके शक्तिशाली होने के क्या कारण थे, इनके बारे में हमें बात करनी है। तो देखिए ध्यान से यहाँ हम लोग देखते हैं इसके उत्तर को, तो निम्नलिखित कारण हैं। कौन कौन से कारण हैं? देखिए जो मगध साम्राज्य था वहाँ पर लोहे की खाद्यान्न बड़े पैमाने पर थी। तो जाहिर सी बात है स्टार्टिंग में जो ये तो ये जो धातु थी वो बहुत ही इसका ज़्यादा बड़े पैमाने पर प्रयोग किया था। तो लोहे का खदान मिलना एक मगध को मजबूत बनाने में कहीं ना कहीं से बहुत बड़ा जिम्मेदार था। मगध जो था बहुत पहले से ही आर्थिक मजबूती को लिए हुए था। यहाँ की कृषि व्यवस्था बहुत सुदृढ़ थी और यहाँ पर खेती नियमित रूप से होती थी। कई प्रकार की कृषियाँ यहाँ पर हो रही थी। स्वतंत्र यहाँ का वातावरण था और साथ ही साथ यहाँ वैदिकीकरण भी था। मतलब धर्म है तो धरा है, तो धर्म की भी चीज़ें यहाँ पर बात की जाती थी। और साथ ही साथ सबसे बड़ी अगर मगध महाजनपद की कोई शक्तिशाली होने के कारण है तो वहाँ पर योग्य शासकों का होना भी एक बहुत बड़ा उसके शक्तिशाली होने के कारण के पीछे कहीं ना कहीं से है। योग्य शासकों में जैसे बात हो गया बिंबिसार की बात हो गई, आजात शत्रु की बात हो गई, महापद्मनंद की बात हो गई, सम्राट अशोक की बात हो गई, चंद्रगुप्त मौर्य की कारण बात हो गई। तो ये जो प्रमुख कुछ ऐसे राजा रहे हैं जो कि मगध महाजनपद को शक्तिशाली बनाने में कहीं ना कहीं से अपना महत्वपूर्ण योगदान इन लोगों ने दिया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कारण हैं जो मगध साम्राज्य को शक्तिशाली बनाते हैं। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला बढ़ते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा हम लोग का प्रश्न है, अल-बरूनी कौन था? इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। इसका जो आंसर हो जाएगा अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल-बरूनी। इनका पूरा नाम हो जाएगा, अल-बरूनी का पूरा नाम क्या था? अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल-बरूनी। तो ये इनका पूरा नाम है। और साथ ही साथ ये एक फारसी विद्वान थे, लेखक भी रह चुके, लेखक भी थे ये, वैज्ञानिक भी थे, धर्मज्ञ थे और विचारक भी थे। अल-बरूनी ने 1030 ईस्वी में किताब उल हिंद की रचना की थी। और ये देखिए प्रमुख इनकी ये बहुत महत्वपूर्ण किताब रही है। किताब उल हिंद का मतलब होता है भारत के दिन। जब अल-बरूनी भारत था तब उन्होंने किताब उल हिंद की रचना की थी और इसमें जिसमें कि भारत के दिनों में वो किस प्रकार से व्यक्त किए, यहाँ पर बिताया उन्होंने समय को, भारत के दिन, भारत की चीज़ों को उसमें वर्णित की वर्णित किया गया है। तो ये अल-बरूनी जी के द्वारा किया गया था, जिन किताब का नाम है किताब उल हिंद। और इनका पूरा नाम भी आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। और साथ ही साथ ये क्या थे, ये इनका हो जाएगा आपका परिचय। तो अल-बरूनी कौन थे? अबू रेहान मोहम्मद बिन अहमद अल-बरूनी एक फारसी विद्वान, लेखक, वैज्ञानिक, धर्मज्ञ तथा विचारक था। अल-बरूनी ने 1030 ईस्वी में किताब उल हिंद, जिसे हिंदी में हम लोग कहते हैं भारत के दिन, नामक किताब की रचना भी की है। महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला बढ़ते हैं हम लोग आज के अपने आखिरी प्रश्न की ओर, और ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से। प्रश्न कुछ ऐसा है, अशोक के राजनीतिक एकीकरण के प्रयास को बताइए। प्रश्न को एक बार फिर सुन लीजिए क्योंकि प्रश्न थोड़ा जटिल दिख, दिख रहा है। पांचवा हम लोग का प्रश्न है, अशोक के राजनीतिक एकीकरण के प्रयास को बताइए। आइए देखते हैं सरल भाषा में इसके आंसर को। इसका जो उत्तर हो जाएगा, अशोक ने देश के राजनीतिक एकीकरण के बारे में बताया। उन्होंने बताया कि नहीं, वास्तव में जो हमारा देश है, वहाँ की जो, यहाँ की जो राजनीति है और यहाँ की जो व्यवस्था है, उनको, उनके एकीकरण की जो ज़रूरत है। उन्होंने इसे एक धर्म एक भाषा और वस्तुतः ब्राह्मी नामक एक लिपि में बांधने का प्रयास किया। एक धर्म के, के बारे में बताया इन्होंने, एक भाषा के बारे में बताया और ब्राह्मी नामक लिपि में बांधने का इन्होंने पूरी देश को प्रयास किया कि एक चीज़ से मैं, मैं इसमें एक प्रकार से क्या करूँ, बांध सकूँ, जिसका उपयोग उनके अधिकांश शिलालेखों में किया गया है। जो इनके द्वारा लिखा गया अभिलेख, जो इनके, इनके शासनकाल में अभिलेख बनाए गए या शिलालेख किए गए जो, तो उन पर भी इनके इन प्रयासों के बारे में अंकित किया गया है कि वास्तव में इन्होंने क्या-क्या चीज़ें की हैं। देश को एक करने में उन्होंने खरोष्ठी, अरामी और ग्रीक जैसी गैर भारतीय लिपियों का भी सम्मान किया है। ये इंपॉर्टेंट तथ्य है। देखिए तो मतलब अगर कोई अच्छी चीज़ें हैं तो दूसरे का भी ग्रहण करना तो उसमें कोई बुराई नहीं है। अगर अच्छी चीज़ें हैं तो उसे ले सकता है इंसान। तो उन्होंने भी मतलब खरोष्ठी, अरामी और ग्रीक जैसी गैर भारतीय लिपियों का भी सम्मान दिया, क्योंकि उनसे जो अच्छी चीज़ें सीखने लायक थी उनको भी उन्होंने आत्मसात करने का प्रयास किया। तो ये है राजनीतिक के प्रमुख प्रमुख प्रयास। हालाँकि देखा जाए तो ये दीर्घ उत्तरी में बहुत बड़ा प्रश्न भी है आपका बन जाएगा, लेकिन यदि ये लघु में, अति लघु में पूछता है तो यदि आप इतना लिखते हो तो ये आपके लिए पर्याप्त रहेगा। तो पांच जो प्रश्न है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से और इतिहास के पेपर में बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। प्रश्नों की आज की श्रृंखला आपको कैसी लगी इसके बारे में कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और साथ ही साथ जो व्हाट्सएप ग्रुप नंबर मैंने आपको दिया है उसे जरूर ज्वाइन करें। व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है नौ सौ पचास छः सौ नब्बे दो सौ पचास सात। इस ग्रुप को ज्वाइन करेंगे तो आपका फियर दूर होगा, फियर दूर होगा तो आपका एग्ज़ाम जो होगा वो बहुत अच्छे से क्लियर होगा। इसीलिए हटाना है फियर और एग्ज़ाम को करना है क्लियर, तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप भी अपने नियर जरूर करना होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। और हाँ, मेरी एक बात जरूर करें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।